Hello everyone, welcome to Study Squad. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग Class8 geography की बुक का Chapter 1 resources देखेंगे। तो डेफिनेशन क्या है resources की? Anything that can be use to satisfy a need is a resource. हमारी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए जिस भी चीज़ का हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं उसको हम लोग रिसोर्स बोलते हैं। एग्जाम्पल्स जैसे कि पानी, इलेक्ट्रिसिटी, रिक्शा, वेजिटेबल्स, ये सारे के सारे क्या हैं? ये सभी resources हैं। यूटिलिटी क्या होती है? यूटिलिटी और usability is what makes an object और अ सब्सटेंस अ रिसोर्स। मतलब कोई भी चीज़ अगर आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं उसकी यूटिलिटी है। अगर कोई भी चीज़ आप इस्तेमाल कर सकते हैं उसकी यूटिलिटी है तो वही सब्सटेंस क्या हो जाता है, वही सब्सटेंस एक रिसोर्स होता है। वैल्यू क्या होती है? वैल्यू मीन्स वर्थ, यानी कि कीमत। अ थिंग और an object becomes resource only when their value is identified. कोई भी जो चीज़ है उसमें कोई वर्थ आती है, यानी कि वो ज़रूरत की बनती है जब आपको उसकी कीमत का पता लगता है। तो वैल्यू मीन्स वर्थ, उसकी ज़रूरत, उसकी कीमत क्या है। अ थिंग और an object become resource only when their value is identified. कोई भी चीज़ रिसोर्स तभी बनती है जब उसकी कीमत हमें समझ में आ जाती है। तो डेफिनेशन हमने देख ली रिसोर्स की, यूटिलिटी की और वैल्यू की। अब फैक्टर्स क्या होते हैं? Substance into resource. Time और technology are two important factors that can change a substance into a resource. मतलब रिसो-, कोई भी सब्सटेंस है या फिर कोई भी चीज़ है उसको रिसोर्स बनने के लिए क्या चीज़ों की ज़रूरत होती है? हमारे टाइम की और टेक्नोलॉजी की। हम उसमें समय दें और नई नई टेक्नोलॉजी उसमें अप्लाई करें तो कोई चीज़ हमारी रिसोर्स बन जाती है। अब टाइप्स क्या क्या होता है रिसोर्स के? Types of resources, natural resource, human made और ह्यूमन। नेचुरल resources होते हैं, ह्यूमन मेड इंसानों के द्वारा बनाए गए, और ह्यूमन इंसान खुद भी एक रिसोर्स होता है। People themselves are the most important resource. Ideas, knowledge, inventions and discoveries led to creation of more resources. यानी कि इंसान खुद ही एक रिसोर्स है, क्योंकि हम लोग जो सोचते हैं, अपना समय लगाते हैं, बहुत सारे इन्वेंशंस और डिस्कवरीज करते हैं, उसकी वजह से ही और resources बन पाते हैं। Diagrams on types of resources. तो देखिए कितने कितने विभिन्न प्रकार के resources होते हैं। तो रिसोर्स देखिए, नेचुरल, ह्यूमन मेड और ह्यूमन इंसान खुद भी एक रिसोर्स है। नेचुरल resources के एग्जाम्पल हम लोग किस किस बेसिस पे हम लोग उसको डिटरमाइन कर सकते हैं। लेवल ऑफ डेवलपमेंट, भाई कितना वो डेवलप हुआ है। एक्चुअल रिसोर्स और पोटेंशियल रिसोर्स। एक्चुअल रिसोर्स होता है जिसका अभी हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, पोटेंशियल जो भविष्य में उसका इस्तेमाल अगर किया जा सकेगा। फिर उसको हम लोग इस रिसोर्स को कैसे इस्तेमाल करते हैं। ओरिजिन, यानी कि वो जो रिसोर्स, वो चीज़ जो हमारी ज़रूरत की है वो कहाँ से आती है। तो एबायोटिक भी हो सकता है, बायोटिक भी हो सकता है। एबायोटिक यानी कि जैसे कि हवा, पानी, हवा जैसे कि एयर और वाटर। बायोटिक में क्या क्या आता है? बायोटिक में आता है हमारे फॉरेस्ट हो गए, ठीक है, और वाइल्ड लाइफ यानी कि जीव जंतु। स्टॉक यानी कि जो हमारे पास है और हम उसका फ्यूचर में इस्तेमाल करेंगे, अभी नहीं कर रहे हैं। डिस्ट्रीब्यूशन यानी कि कहाँ कहाँ पर अवेलेबल है, वो भी उबिक्विटस, उबिक्विटस होता है जो हर जगह अवेलेबल है, जैसे कि हवा। लोकलाइज होता है, किसी एक ही जगह पर मिलता है। देखिए हो सकता है कोयला मेरे घर की ज़मीन के नीचे हो, आपके घर की ज़मीन के नीचे ना हो, या फिर आपके ज़मी-, आपके घर की ज़मीन के नीचे हो सकता है कि डायमंड्स हो और मेरे घर की ज़मीन के नीचे ना हो। तो ये होता है लोकलाइज्ड, मतलब किसी एक ही जगह पर पाए जाते हैं। और उबिक्विटस हर जगह पाए जाते हैं, जैसे हवा। एग्जॉस्टिबिलिटी यानी कि ख़त्म हो सकते हैं या नहीं। रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल Resources, रिन्यूएबल जो दोबारा बन जाते हैं, जैसे कि हमारे लिए हवा, solar energy. Non renewable coal, petroleum, natural gas, जो फोसिल फ्यूल्स होते हैं। एग्जाम्पल क्या क्या है इनके? कोल, कोयला, पेट्रोल, ये अगर एक बार ख़त्म हो गए तो हज़ार लाख साल बाद बनते हैं, इसलिए इन्हें नॉन रिन्यूएबल कहते हैं। ह्यूमन मेड जैसे कि हम लोग कह सकते हैं कार, पार्क, है ना, और बिल्डिंग्स, ये सारे के सारे ह्यूमन मेड Resources हैं और ह्यूमन खुद भी एक रिसोर्स है। अब natural resources, resources that can be drawn from nature and used without modification, मतलब जो हम लोग नेचर से लेते हैं और बिना किसी ज़्यादा बदलाव के हम उनका इस्तेमाल कर सकते हैं, वो नेचुरल रिसोर्स होते हैं। हवा, पानी, मिट्टी, मिनरल्स जैसे कि लोहा, है ना, कोयला, ये सब नेचुरल रिसोर्स है। Classification on the basis of development and use, किस तरीके से डेवलप होते हैं और कैसे हम उनको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो actual resource whose quantity is known, जिनके बारे में हमें पता है, बीइंग यूज एट प्रेजेंट, मतलब हमें पता है इनके बारे में कि कितने हैं और हम उसका इस्तेमाल भी कर रहे हैं। जैसे कि कोयला रोहर में, रोहर जर्मनी की एक जगह है, वहाँ पर हमें कोयले का पता है, हम उसका इस्तेमाल भी कर रहे हैं, तो actual resource. Petroleum West Asia में पेट्रोल पता है, निकालते हैं, यूज़ करते हैं। और जो गाढ़ी मिट्टी है ना डेक्कन की, उसमें हम लोग क्या करते हैं, फसल उगा सकते हैं, वो भी एक रिसोर्स है, इसका हम इस्तेमाल करें। जिसका हम लोग इस्तेमाल कर रहे होते हैं वो एक्चुअल रिसोर्स होता है। पोटेंशियल रिसोर्स अभी इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। जैसे कि एग्जांपल यूरेनियम मिलता है लद्दाख की मिट्टी पे, बट अभी हम उसका इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। Entire quantity is not yet known, not being use at present with the future possibility, तो अभी तो हम इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं बट फ्यूचर में उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। Based on their origin, biotic या एबायोटिक, ठीक है। तो biotic organic matter, living things, ठीक है, लिविंग थिंग्स जो होती हैं वो बायोटिक होते हैं, जैसे कि ऑयस्टर्स, ठीक है, ये सारे के सारे जानवर हैं, जानवर एनिमल्स के एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। और एबायोटिक क्लाइमेटिक होते हैं, क्लाइमेट जैसे कि हवा, पानी, ये नॉन लिविंग थिंग्स होते हैं, जैसे कि sunlight, temperature, nutrient enrichment, humidity, soil. तो इसमें आप लोग सनलाइट और वाटर का एग्जाम्पल ले सकते हैं। एबायोटिक इनमें जान नहीं होती है। फिर बायोटिक लिविंग थिंग्स होते हैं और एबायोटिक का मतलब होता है नॉन लिविंग थिंग्स, जीव जंतु, और इनमें जान नॉन लिविंग यानी कि जान नहीं है। रीन्यूएबल रिसोर्स यानी कि दोबारा से बनाए जा सकते हैं, गेट रिन्यूड और रिप्लेनिश्ड क्विकली, समटाइम्स अनलिमिटेड। तो जैसे सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, मिट्टी, फॉरेस्ट, ठीक है, फॉरेस्ट भी रिप्लेनिश हो सकते हैं, दोबारा लगाए जा सकते हैं, पानी, ये सारे के सारे रीन्यूएबल Resources होते हैं जो दोबारा बनाए जा सकते हैं। नॉन रिन्यूएबल Resources लिमिटेड होते हैं, जियोलॉजिकल फॉर्मेशन इनका बहुत समय लेता है बनने में, जैसे कि coal, petroleum, natural gas. On the basis of stock और एग्जॉशन, कि भाई ख़त्म हो जाएंगे, तो डिस्ट्रीब्यूशन के बेसिस पे स्टॉक का क्या मतलब होता है कि भाई ख़त्म हो सकते हैं ये। और डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ पर होते हैं? लोकलाइज्ड। लोकलाइज यानी कि एक ही जगह पर पाए जाते हैं। Resources found only in certain places यानी कि किसी एक पर्टिकुलर एरिया में ही पाए जाते हैं, फिर कुछ जगहों पर ही पाए जाते हैं। जैसे कॉपर और आयरन हमारे देश में कहाँ पर मिलता है? झारखंड वाले, उड़ीसा वाले रीजन में, और बाकी उत्तराखंड में नहीं मिलता है ना। उबिक्विटस होते हैं resources that are found everywhere, ऐसे resources जो हर जगह होते हैं जैसे कि मिट्टी, हवा, पानी। Physical factors like terrain, climate and altitude, ये भी जो है लोकलाइज्ड होते हैं, मतलब हर जगह पाए जाते हैं, क्लाइमेट और ऊंचाई नीचाई, है ना। क्लासिफिकेशन ऑफ resources अगर हम लोग देखें, फिर से एक और चार्ट बना हुआ है। resources का यूज़ के बेसिस पे हम देखें तो एक्चुअल कि हम कर सकते हैं, पोटेंशियल आगे करेंगे। रिन्यूएबल यानी कि हो सकते हैं, दोबारा बनाए जा सकते हैं, नॉन रिन्यूएबल भी होते हैं, नहीं बनाए जाते, ठीक है। ओरिजिन के बेसिस पे कहाँ से आता है? बायोटिक, एबायोटिक, फिर नेचुरल भी होते हैं और ह्यूमन भी होते हैं, ह्यूमन मेड होते हैं। तो ये सब हमने इससे पहले भी देख लिया है। ह्यूमन रिसोर्स क्या होता है? आप लोग ह्यूमन रिसोर्स हैं। Education and health help in making people valuable resource. तो पढ़ाई और अगर वो अच्छा स्वास्थ्य है उनका तो वो इंसान बहुत ही एक अच्छा ह्यूमन रिसोर्स होता है। ज्ञान, उसकी skills, technology help people to be most important resource. जो ज्ञान होता है उसकी वजह से लोग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिसोर्स बन पाते हैं। Substance become a resource only when their original form has been change. कोई सब्सटेंस है वो रिसोर्स तभी बन पाता है जब उसकी ओरिजिनल फॉर्म को हम लोग बदल देते हैं। जैसे कि हम लोग बिल्डिंग बनाते हैं और bridges, roads, machinery, technology, vehicles, ये सब किसने बनाए हैं? इंसानों ने बनाए हैं, इसलिए इंसान भी एक रिसोर्स है। और ये सारे के सारे मैन मेड रिसोर्स है, इंसान के द्वारा बनाए गए resources ये सारे हैं। तो इंसान के पास अगर एजुकेशन है, उसकी हेल्थ अच्छी है, तो वो खुद भी एक रिसोर्स होता है और अपने ज्ञान और टेक्नोलॉजी की मदद से वो काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट resources बना देता है। अब हम लोगों को रिसोर्स को बचाने की भी ज़रूरत है। कैसे हम बचाएं? कंजर्वेशन करके और सस्टेनेबल डेवलपमेंट लाके। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब होता है ऐसा डेवलपमेंट हम लेकर के आएँ ताकि आज की जनरेशन resources को इस्तेमाल कर रही है तो आगे आने वाली जनरेशन्स भी उसका इस्तेमाल कर पाएँ। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता है balancing the need to use resources and also conserve them for the future. मतलब फ्यूचर के लिए भी हम उसको कंजर्व कर पाएँ और जो आज हम उसका इस्तेमाल कर रहे हैं वो भी बैलेंस तरीके में हम कर पाएँ। कंजर्वेशन होता है बचाना, using resources carefully and giving them time to get renewed. हम अच्छे से सावधानी से resources का इस्तेमाल करें और, और इस तरीके से करें कि आगे भी बाद में कर, जैसे कि हम पेड़ों को इतना ज़्यादा ना काट दें कि दोबारा जंगल उग ही ना पाएँ। तो कंजर्वेशन होता है बचा करके रखना। हम इस तरीके से चीज़ों का इस्तेमाल करें ताकि फ्यूचर की जनरेशन्स के लिए भी वो बची रहें। कैसे? हम कम चीज़ों का इस्तेमाल करें, उसको दोबारा इस्तेमाल करें और फिर उसके बाद रिसाइकल करें, उसको दोबारा दूसरी फॉर्म में भी हम इस्तेमाल कर पाएँ। तो ये होता है conservation, sustainable development. Duty of a citizen, नागरिक के तौर पर आपकी क्या ज़िम्मेदारी है? All uses of renewable resources are sustainable, मतलब जो रिन्यूएबल रिसोर्स होता है जैसे कि सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, ये हम दोबारा से बना सकते हैं। Diversity of life on earth is conserved, अगर हम लोगों को जो डाइवर्सिटी है यानी कि हमारे जो समाज, हमारे जो धरती पर भिन्नता है, यानी कि इंसान भी रहते हैं, जानवर रहते हैं, पेड़ पौधे रहते हैं, सब अच्छे से रह सकें, ये हमारी जिम्मेदारी है। Damage to natural environment is minimise, मतलब हम अपने आसपास के एनवायरनमेंट को डैमेज ना करें, ख़राब ना करें और उसको अच्छे से रखें, यह एज अ सिटीज़न हमारी ड्यूटी है। तो ये हमारे Geography के चैप्टर 1 के नोट्स हो गए। होपफुली आपको पसंद आया होगा, अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you.